दिल्ली, इस देश की राजधानी में 31 दिसंबर की रात को रात दो बजे एक ऐसी घटना सामने आती है जिसमें एक लड़की को 12 किलोमीटर तक घसीटा जाता है। आज हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर MONIKA MEHROTRA। दिल्ली में औरतों के लिए या फिर महिलाओं की जो असुरक्षा है वो बढ़ती ही जा रही है, तो उसके लिए आज हम जानेंगे मैम के व्यूज़।
थैंक यू बेटा। और अ, सही कहा आपने कि हर साल की जो हम पिछला साल होता है हम उसे बड़े ही गुड हार्ट से गुड बाय बोलते हैं और आने वाले साल को बहुत ही प्यार से वेलकम करने की कोशिश करते हैं। लेकिन उस परिवार के बारे में सोचो जिस परिवार ने अपनी इतनी कम एज की लड़की को खो दिया, वो भी कुछ लोगों की बर्बरता के साथ जो ये घटना घटी कि 12 किलोमीटर आ गया। और जब आप उसका केस को बहुत ज़्यादा डिटेल में स्टडी करोगे तो वो एक हत्या जैसा ही लग रहा है। बात यहाँ ये है, जो आप मुझसे पूछना चाह रहे हो वो ये है कि स- असुरक्षित क्यों महसूस करती है औरत, या फिर जो महिला, अ, जो सुरक्षा का मुद्दा है वो इतना गहन क्यों है, यही जानना चाह रहे हो मुझे लगता है आप। जी, तो होता ये है कि समय भले ही कितना बदल गया हो, मदर अर्थ ने, मदर नेचर ने हम औरतों को टेकर बनाया है और पुरुषों को गिवर बनाया है। जब कोई टेकर होता है डेफिनेटली उसके लिए जब आप किसी चीज़ को कोई देते हो ना तो उसके लिए बड़ी एक अजीब सी भावना होती है। ये नेचर का वरदान भी है, क्योंकि जो पुरुष देता है उससे ही न्यू बर्थ का स्टार्ट होता है, यानी सृष्टि का सृजन होता है। अगर वो उस ईश्वर ने जब उसको दिया, मदर नेचर ने उसको दिया, तो वो तो एक वरदान की तरह था, वरना सृष्टि का खत्म हो जाती, सृष्टि का अंत हो जाता। लेकिन उस चीज़ को लोगों ने एक बड़े ही गलत तरीके से अपना राइट समझना शुरू कर दिया कि नहीं ये तो मेरा अधिकार है। यहाँ पे दिक्कत है, यहाँ पे परेशानी है। जब हम किसी इंसान को इंसान ना समझकर हम उसे महिला पुरुष जेंडर में बता देते हैं। महिला भी एक इंसान है, ईश्वर ने उसे लाल रंग का ही खून दिया है, हरे रंग का खून नहीं दिया है। मदर नेचर ने उसे बनाने से पहले बिल्कुल डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया। तो अपनी सत्ता, अपना अधिकार समझने वाले पुरुष वर्ग जो हैं यहाँ के, उनके कारण शायद महिला असुरक्षित महसूस करती। क्यों? क्योंकि उसको लगता है ये गिवर है। तो जो रेप के का-, केस आते हैं, जो घरेलू प्रताड़ना के केस आते हैं, बला जो आप देखते हैं छोटे-छोटे बच्चियों के साथ, है ना, 3 साल की बच्ची, इवन महीने की बच्चियों के साथ जो गलत हरकत करते हैं, तो परेशानी और समस्या तो दिमाग में है पुरुषों के। उनकी सोच बदलती जा रही है, उनके व्यवहार बदलते जा रहे हैं, और नारी के गुणों को उन्होंने दूसरे तरीके से प्रेडिक्ट कर दिया है। अब अगर हम बात करें दिल्ली की, और दिल्ली में क्यों इतना रे जो जो वुमन रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, लड़की अपने आप को सुरक्षित नहीं महसूस कर पा रही है। आप भी देखते होगे, आप लोग भी एक समय के बाद, एक टाइम लेवल के बाद बाहर निकलने से डरते हो। क्यों डरते हो? क्योंकि आपको लगता है कहीं ना कहीं हम कमज़ोर हैं, लगता है। अच्छा एक बात बताओ, आप कहीं खड़े हो, अब आपके सामने कई सारे लड़के खड़े हों, तो आप बिना देखे समझ नहीं पाते हो कि सामने वाला लड़का आपको किस नज़र से देख रहा है?
जी देख रहे हैं बुरी नज़र से।
अच्छी नज़र से देख रहा है क्या बुरी नज़र से? क्या आप गुड टच और बैड टच को फील नहीं कर पाते हो? किसी ने आपसे बहुत प्यार से कहा बेटा, आप जो टच किया आपको, वो आप फील कर पाते हो कि उसने अच्छे सेंस में टच किया या उसके इंटेंशन कुछ और थी? फील कर पाते हो?
जी ये हाँ, ये एक प्रश्न तो ज़रूर है कि हाँ क्या मतलब औरतें हैं, क्या वो गुड टच या बैड टच जो है एग्जैक्टली है वो फील कर पाती है।
फील कर पाते हैं? बिल्कुल। क्यों? क्योंकि ईश्वर ने गुड टच और बैड टच को फील कराने के लिए लेडीज को, महिलाओं को सिक्स सेंस दिया है। आप बिना पीछे देखे महसूस कर सकते हो कि पीछे आपका कोई कोई फॉलो कर रहा है आपको, क्योंकि आपको जब ईश्वर ने ये नेमत दी तो उसने एक अलग तरीके की पावर भी दी जज करने की। तो क्या सिर्फ और सिर्फ पुरुषों को ब्लेम करना कि उनके कारण से हम असुरक्षित हैं सही रहेगा, या हम ये नहीं महसूस कर सकते कि अगर हमारा कोई एक हिस्सा है जो हमें कमज़ोर करता है, हम खुद को इतने स्ट्रांग बनाएं, हम कहीं कमज़ोर ना पड़े? क्या क्या महिलाओं को नहीं सोचना चाहिए कि वो भी सेल्फ डिफेंस सीखे? वो भी क्यों नहीं स्प्रे रख के चलते हैं, जो चिली स्प्रे होता है, जैसे उन्हें महसूस हो कि कोई बंदा उसके साथ बदतमीजी करने चाह रहा है वो ऐसा करे। क्यों नहीं जब आप ड्राइविंग करते हो तो आप सेंसेबल फॉर्म में ड्राइविंग करते हो? ये तो सोचना पड़ेगा। ये तो ये तो एक ज्वलंत मुद्दा है ना। आप किसी देखो, अगर कोई एक पानी की कप की बाल्टी रखी हो या कोई ग्लास रखा हो और मैं आपसे कहूँ कि इसे बंद कर दो, आप एक प्लेट उठाओगे और उसे बंद कर दोगे, राइट? लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि वो उसके बगल वाले घर में जाओ, वहां पर कोई ग्लास ओपन है, उसमें पानी रखा है, बंद करो, तो आप कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि आपके पास जो चीज़ है आप उसी पर आपका अधिकार है। तो why to change other, better to change yourself. क्यों मौका देना, क्यों ऐसी दरिंदगी का सामना करने के लिए खुद को इस तरह से प्रस्तुत करना? आज जो वेस्टर्नाइजेशन है, जो बच्चियां आजकल की अपने आप को मॉडर्न, सो कॉल्ड मॉडर्न कहने के चक्कर में बहुत सारे नशे का शिकार हो रहे हैं। आ, जो सर्वे कहता है, सर्वे कहता है कि जो गर्ल्स हैं वो भी आजकल जो एक नशे का शिकार हो रही हैं। तो क्या हमें वो, क्या ये सही है हमारे लिए? क्या हमारे आज के समाज को, जो दिल्ली की बात करो, दिल्ली के सड़कों में बहुत सारी लेडीज़ हैं, बहुत सारी बच्चियां हैं जो आपको स्मोक करती नजर आती हैं, जो आपको ड्रिंक करती नजर आती है। अभी कुछ दिन पहले का ही एक मामला था जो अब्यूजिव लैंग्वेज के साथ एक लड़की बात कर रही थी। तो आप खुद को क्या होता है कि हम कहते हैं भाई हम मॉडर्न हैं, तो मॉडर्नाइजेशन के साथ साथ अपनी संस्कृति को भी एक्सेप्ट करके चलना चाहिए।
टोटली आप किसी दूसरे जेंडर को ब्लेम मत करो, खुद को भी स्ट्रांग बनाओ। मेरा मानना है हम खुद के साथ काम कर सकते हैं rather than to work to for the others.
तो मैम आपने यहाँ जो है अपनी बात आ, सही तरीके से रखी, लेकिन जो आपने अपनी बात में दो चीज़ों का जो है जिक्र किया है, एक जो बिहेवियर है मेल्स का, जो बिहेवियर है जो औरतों के प्रति जो है वो थोड़ा अगर देखा जाए वो जो स्वभाव जैसा रखते हैं वो ठीक नहीं रहता है, जैसा कि आपने बोला। दूसरी बात यहाँ पे असुरक्षा की जो बात करिए, क्या आपको लगता है कि पुलिस की जो कमी है, मतलब जो वो नहीं देखते हैं, तीन लाख कैमरे हैं दिल्ली में, लंदन और सिंगापुर से भी ज़्यादा अगर यहाँ देखा जाए, लंदन पेरिस या सिंगापुर से भी ज़्यादा यहाँ देखा जाए जो कैमरे हैं, मुंबई से भी लाख गुना ज़्यादा यहाँ पे जो कैमरे लगे हुए हैं, उसके बाद भी जो औरत है वो असुरक्षित महसूस करती ही है और असुरक्षित है भी। तो उसके ऊपर आपका क्या मानना है? पहले तो आप हमें जो बिहेवियर है उसके बारे में बताइए कि वो चेंज कैसे हो सकता है, क्योंकि हम बात करेंगे चेंज की, जो मेल का बिहेवियर है वो चेंज कैसे हो सकता है, क्योंकि ये पहली वारदात तो है नहीं, या ये पहला जो आप कह सकते हैं अपराध जो ऐसा सामने नहीं आया है। इतने सालों से हम न्यूज़ में सुनते आ रहे कि ऐसे अपराध हैं और हम बताते भी आ रहे कि हाँ ऐसे अपराध हो रहे हैं, तो इन दोनों बातों के ऊपर आप थोड़ी रोशनी डालिए और ज़रूर बताइए हमें।
बिल्कुल, तो आपके क्वेश्चन के दो पार्ट्स हैं कि हम जो पुरुष के बिहेवियर्स को कैसे चेंज करें। हमने अपनी बात तो कर ली, लेडीज़ की बात तो कर ली कि हमें क्या करना है, और दूसरा आपने जो बोला कि इतने सारे कैमरे हैं और पुलिस की सतर्कता है, डेफिनेटली पुलिस और प्रशासन को ये समझना पड़ेगा कि वो हमारे लिए काम कर रहे हैं। तो यहाँ निश्चित रूप से उनकी लापरवाही तो सामने आई आई है। इकतीस दिसंबर की रात को दिल्ली पुलिस को जब ये पता था कि सारे यूथ, और not only youth, everyone is busy in function और सेलिब्रेशन के मूड में रहते हैं, उनके पास बाकायदा रिटर्न में उनका आया भी था, यहाँ चेक पोस्ट लगेगा, यहाँ पे चेकिंग होगी, उसके बावजूद भी एक बच्ची बारह किलोमीटर कोई उसको घसीटते हुए चला गया। प्लस देखिए उसके और कंप्लेन के बावजूद भी पुलिस बहुत बाद में आई, तो इसके लिए तो वो मुद्दा चल रहा है और, और, और बहुत ज़्यादा उसमें कार्रवाई भी की जा रही है। तो पुलिस प्रशासन की तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट कमी है। ठीक, पुलिस को ये समझना पड़ेगा कि अगर आप सुरक्षा की भावना, आपको इस पैसा ही आपको आपको सैलरी इसी बात की दी जाती है कि आप देश में या नगर में सुरक्षा व्यवस्था प्रदान करें, और अगर आपके रहते देश में सुरक्षा की ही प्रबंध नहीं हो पा रहे हैं तो it is very difficult to say anything कि क्या आप कर रहे हो। आप अपनी जिम्मेदारी के साथ फॉर्मेलिटी कर रहे हो, सिर्फ आप अपनी जिम्मेदारियों को नहीं हैंडल कर पा रहे हो। तो you have to accept it कि गलती आपसे हुई है। अगर आपके पास कोई ऐसा कॉल आता है तो तुरंत क्यों नहीं पुलिस एक्शन में होती, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। और हम अपनी टीवी के माध्यम से ही ये मुख्यमंत्री तक भी बात पहुंचाना चाहते हैं, प्रधानमंत्री तक भी, और सो कॉल्ड सारे प्रशासन के लोगों को पहुंचाना चाहते हैं कि पुलिस प्रशासन को अब एक्टिव होना पड़ेगा।
मतलब जो पुलिस है, क्या जो पुलिस है वो अपनी सुरक्षा देने के लिए लोगों को जो सर्विस प्रोवाइड करने में क्या वो फेल हो रही है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है।
बिल्कुल। और अब आपका रहा सेकंड पार्ट कि हम पुरुषों की मेंटालिटी को कैसे चेंज कर सकते हैं। महिला सुरक्षा की तो बात हमने कर ली। एक पुरुष को जन्म कौन देता है?
एक नारी देती।
एक नारी देती है। तो पुरुषों को कभी ये नहीं भूलना चाहिए कि उनके अस्तित्व का एहसास कराने वाली एक नारी ही है। तो अगर आपका अस्तित्व का एहसास कराने वाली एक नारी है तो उसके अस्तित्व पर प्रश्न चिन्ह आप कैसे लगा सकते हो? एक माँ, कहते गांधी जी आज भी पैदा हो सकते हैं, लाल बहादुर शास्त्री आज भी पैदा हो सकते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल आज भी पैदा हो सकते हैं। जरूरत है जैसे माएँ उनको, माँ उन, माँ शेप अप करती है। गांधी जी के व्यक्तित्व को शेप अप करने वाली उनकी माँ ही थी, कृष्ण को शेप अप करने वाली उनकी माँ ही थी, मरियम को शेप अप करने वाली उनकी माँ ही थी। तो माओ को ये सोचना पड़ेगा कि वो बचपन से अपने बच्चों को, अपने बेटों को ये सिखाएं कि बेटा मेरा ही सम्मान मत करो, अपनी बहन का ही सम्मान मत करो, अपने परिवार में रहने वाली महिलाओं का सम्मान मत करो। पूरे दिन जो आपके आसपास जितनी भी लेडीज हैं, कोई आप जानते हो जिन्हें नहीं जानते, उन सब का सम्मान करो। तो महिलाओं को सम्मान, महिलाओं का सम्मान सिखाने वाली भी एक औरत ही होनी चाहिए। एक माँ की ऐसी ज़रूरत है, एक माँ को ऐसा होना चाहिए कि वो अपने बेटों को सबक सिखाए, अपने बेटों को एक अच्छी तालीम दे, ताकि कोई भी माँ अपनी बेटी के इज्जत के तार तार के दुख को सह ना पाए।
तो बहुत बहुत शुक्रिया मैम आपका, आपने हमारे सवालों के जवाब सही तरीके से दिया, आपने ओपिनियन अपना सही तरीके से रखा यहाँ पे। तो इस केस को जो अगर एक जो दायरा मिल रहा है या फिर एक रोल मिल रहा है, जो देखा जा रहा है कि किस एंगल में जा रहा है, वो अभी तक तो सच सामने नहीं आया है, लेकिन अभी भी देखना बाकी है क्या सच को छुपाया जा रहा है या सच कुछ और ही है। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए एंड uh, फिर मिलेंगे आपसे, देखते रहिए tecnia TV.